नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, तंत्र शास्त्र के अनुसार इलायची के कुछ टोटके आपके जीवन में बड़ा बदलाव कर सकते हैं। आज हम आपको बताते हैं कि इलायची के प्रयोग से किस तरह आप एक सफल इंसान बन सकते हैं। अगर विवाह में देरी हो रही है या फिर किसी वजह से रुकावट आ रही है या फिर आपके कोई बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं तो शाम के समय किसी भी मंदिर में जाकर पाँच प्रकार की मिठाइयों के साथ दो इलायची और एक शुद्ध घी का दीपक भगवान को अर्पित करें। उसके बाद थोड़ा सा जल भी अवश्य चढ़ाएँ। ऐसा करने से विवाह में आ रही सभी समस्याएँ तो दूर हो ही जाती हैं, परंतु अगर आप किसी खास काम को पूरा करवाने के लिए ये उपाय करते हैं तो वह कार्य भी पूरा हो जाता है। अगर आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं और उन्हीं के लिए विशेष रूप से परिश्रम करते हैं, लेकिन कई बार आपके बनते बनते कार्य बिगड़ जाते हैं या फिर आप किसी ज़रूरी कार्य के लिए बाहर जा रहे हैं तो उस समय आप सुबह सुबह तीन इलायची लें और अपने दाएँ हाथ यानी कि सीधे हाथ की मुट्ठी में रख लें और तीन बार बोले, श्री श्री श्री। इसके बाद तीनों इलायची को खा करके अपने घर से बाहर निकले। आपका कोई भी कार्य अधूरा नहीं रहेगा। सभी कार्य जो आप चाहते हैं, जो आपके जीवन में आपको प्रगति दिलाएँगे, सुख समृद्धि दिलाएँगे, धन धान्य की बरसात कराएँगे, वह सभी कार्य बनने लगेंगे। अगर आप अपने जीवन में केवल और केवल धन की प्राप्ति करना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने पर्स में पाँच हरी इलायची रख लें। ऐसा करने से घर में धन संबंधित सभी समस्याएँ तो खत्म हो ही जाती है, साथ ही आपका पर्स भी कभी खाली नहीं रहता है। इसके लिए आप पाँच इलायची लेकर एक लाल रंग के कागज़ में रख लें या फिर लाल रंग के कपड़े में रख करके आप अपने घर के मंदिर में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की प्रतिमा के सामने बैठ जाएँ और इलायची को भी अपने घर के मंदिर में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की मूर्ति या फिर उनकी तस्वीर से स्पर्श करवाकर रख दें। उसके बाद एक शुद्ध देसी घी का एक दीपक प्रज्वलित करें और अपने हाथ जोड़कर आँखें बंद करके ओम श्री लक्ष्मी नमः इस मंत्र का पाँच बार जाप करें। पाँच बार जाप पूरा हो जाने के बाद आप इस कागज़ को एक पुड़िया बना करके या फिर इस कपड़े को पुड़िया बनाकर पाँच इलायची को अपने पर्स में रख ले। ऐसा करने से आपके जीवन में आ रही जितनी भी पैसे संबंधी समस्याएँ हैं, तंगी है या बदहाली है, तो वह तुरंत ही दूर हो जाएगी। अगर पति पत्नी के बीच प्रेम खत्म हो चुका है तो आप किसी भी दिन भगवान श्री कृष्ण को याद करते हुए तीन इलायची अपने बदन से स्पर्श कर लें। उसके बाद अपने पल्लू या फिर रूमाल में बांधकर पूरे दिन अपने पास रखें। इसके बाद आप इसे निकाल कर कहीं भी रख दें और जब भी शनिवार आए तो इस दिन सुबह इन इलायचियों को पीस करके किसी भी खाने वाली वस्तु में मिला करके अपने जीवन साथी को खिला दें।
ऐसा आप लगातार तीन दिन तक करें। ऐसा करने से आपको लाभ मिलेगा। आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत से लोग मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद भी उन्हें सफलता नहीं मिलती है। लाखों टोटके कर चुके हैं, हज़ारों उपाय कर चुके हैं, लेकिन फिर भी उन्हें सफलता प्राप्त नहीं होती है। इसके लिए आज हम आपको एक विशेष उपाय बताने वाले हैं। अगर आप अपने जीवन में अपने परिश्रम का फल प्राप्त करना चाहते हैं, अपने द्वारा की गई मेहनत का पूरा फल प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप इलायची का यह उपाय बिल्कुल ही करिए। यह आपके लिए सबसे ज़्यादा कारगर सिद्ध होगा। इसके लिए आप इलायची को हरे कपड़े में बांधकर अपने तकिए के नीचे रख दें और रात को सो जाएँ। फिर अगले दिन की सुबह उठकर किसी भी गरीब व्यक्ति को या फिर जिसे आप नहीं जानते हो ऐसे व्यक्ति को इसे दान में दे दीजिए और उसे खाने के लिए कहिए। यदि आप ऐसा भी नहीं कर सकते हैं तो किसी भी बहते हुए जल में इन इलायचियों को प्रभावित कर देना चाहिए। ऐसा करने से आपको अपने जीवन में हर क्षेत्र में जहां भी आप परिश्रम करते हैं वहां आपको सफलता आपके आगे घुटने टेकती हुई नजर आएगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।